पुरस्कार पहला अध्याय आकाश में काले काले बादल खुमड रहे थे परवत माला के अंचल में समतल भूमी से मिट्टी की गंद उठ रही थे रथों, हाथियों और फीड के मथ्य महराज की सवारी बढ़ रही थे कूशल का यह उठसफ प्रसिद्ध था एक दिन के लिए महराज किसान बन इंद्रदेव की पूजा कर हल जोटते थे दूसरे राचियों के युवक राचकुमार उठसफ में फाग लेते थे इस बार मगत का राचकुमार अरुण भी अपने रत पर बैठा उठसफ देख रहा था बीजों का थाल लिए खेत की मालकिन कुमारी मधुलिका महराज की साथ थे सब लोग महराज का हल चलाना देख रहे थे और राचकुमार अरुण देख रहा था मधुलिका का भूला संदर्य उठसफ का प्रधान कारे समाप्थ हो गया महराज ने मधुलिका को खेत का पुरसकार दिया थाल में कुछ स्वन मुद्राएं मधुलिका ने थाली सिर से लगाली किन्तु साथ ही उसमें रखी स्वन मुद्राओं को महराज पर न्योचावर करके बिखेड दिया मधुलिका ने कहा देव मेरे पितामहों की भूमी बेचना मेरी लिए अपराध है वृत्ध मंत्री ने कहा अबोध क्या कह रही है राजा की कृपा का तिरस्कार महराज की संकेत पर मंत्री ने कहा देव वारणसी के युद्ध के वीर सिंग मित्र की ये एक मात्र कन्या मधुलिका है नियम की अनुसार हम उसे भूमी का चोगना मूल दे रहे हैं महराज चुप रहे सभा विसर्जित हुई सब अपने अपने शिवर लोट गए मधुलिका व्रिक्ष की चाया में अन्मनी चुपचा बैठी रही रात्री उत्सव में अरोण ने फाक न लिया उसकी आखों में नीन न थी अरोण ने देखा रक्षक सो रही थे वह उस व्रिक्ष की नीचे चाँ पहुचा जहां मधुलिका नित्रा का सुक ले रही थी कौन? मधुलिका ने चौक कर पूछा देवी, मैं मगध का राचकुमार मैं तुम्हारे अनुग्रह का प्राड़्थी हूँ मेरा हिरदय तुम्हारी छवी का दास बन गया है मैं कोशल नरेश से तुम्हारी भूमी तुम्हें दिलवा दूँगा नहीं, मैं राश्ट्र नियम नहीं वदलना चाहती चाहे मुझे कितना ही दुख हो मधुलिका उठकर चल दी राचकुमार लोट गया मधुलिका ने राचा का अनुगरा नहीं लिया वह दूसरे की खेतों में काम करती और कठिन परिश्रम से जो सूखा अन मिलता उसे खाकर जोपड़ी में पड़ी रहती आसपास के किसान उसका आदर करते थे इस तरह दिन, सप्ताह, महीने और वर्ष्ट बीतने लगे दूसरा अध्याय मधुलिका पीते क्षाणों को याद कर रही थे अत्यदे गरीबी ने उसे और अधीर कर दिया था बाहर वर्षा ने भीश और रूट थारड कर लिया गड़गडा हट पड़ने लगे मधुलिका अपनी टूटी-फूटी छोपडी में काप उठे सहसा बाहर कुछ शब्द हुआ कौन है यहाँ पथिक को आश्रई शाहिए मधुलिका ने डंडियों से बना द्वार खोल दिया बिचली चमप उठी उसने देखा एक पुरुष खोड़े पर सवार है वह चल्ला उठी राजकुमार मधुलिका आश्रई से युवत ने कहा तुम्हारी यहदाशा मधुलिका बोल उठी और आज आपकी यहाँ हालत मैं मगद का विद्रोही निकाला गया राजकुमार बैठे अरुण और मधुलिका परस पर बात कर रहे थे इतनी गरीबी में इतनी सैनिक साथ रखने की क्या वशक्ता है मैं अपने बाहुबल से नया राज्य बनाऊंगा ओ तो तुम्हारा उठ्सा कम नहीं हुआ तुम्हारी इच्छा हो कोशल नरेश तुम्हारे लिए चिंतित है वे तुम्हारी प्राथना असविकार नहीं करेंगे कोशल के सेनापती अधिकांश सैनिक लेकर दस्युनाश के लिए बहुत दूर गए हुए है जो कहोगे वही करूँगी मधुलिका ने कहा अगली दिन कोशल नरेश के दरबार में आकर मधुलिका बोली देव, तीन बरस हुए मेरी भूमी ले ली गई थी ओ, तो उसका मूल्य मांगने आई हो नहीं, दक्षणी नाले के समीब उतनी ही जंगली भूमी दे दे मैं अपनी खेती वही करूँगी वह भूमी वह भूमी उभर खाबड है परन्तु दुर्ग के समीब होने से सैनिक महत्वर रखती है तुम्हें लोट चाओं? सिंग मित्र की कन्या तुम निराश नहीं लोटोगी मैं मंत्री को पत्र देने का आदेश देता हूँ जै हो देव कहती हुई मधुलिका राजमंदिर से बाहर आई दुर्ग के दक्षणी नाले पड जाडिया काटकर मधुलिका का खेत बन रहा था आरुण के आदमी वहा स्वतंत्र खूमते एक दिन आरुण ने कहा आज रात के तीसरे पहर मेरी विजय यात्रा होगी मैं कोशल का राजा बनूगा आज रात जोपडी में बिताओ कल से तो राजमंदिर में तुम्हारा निवास होगा मधुलिका उठ खड़ी हुई जोपडी की ओर बढ़ती हुई सूचने लगी माकद कोशल का शत्रू है शत्रू की विजय नरेश ने क्या कहा था यह वीर सिंग मित्र की कन्या है नहीं नहीं वह पुकार उठी रात का पहला पहर बीच चुका था वह राह पर खड़ी थी लगभग सौँ अश्वारों ही चले आ रहे थे आगे आगे सेनपती थे वे बोले कौन है तू मैं अपराधी हूँ मुझे पकड़ लो क्या है साफ बता आज रात श्रावस्ती दुर्ग पर दक्षणी नाले के पास से आक्रमण होगा किला शत्रू के हाथ होगा क्या कह रही है तू सीनपती ने चौंक कर कहा मैं सत्ति कह रही हूँ और मधलिका को साथ लेकर स्वयम दुर्ग की ओर बढ़ गए अश्वरोहियों को आते देख प्रहरी चौंक गए उन्होंने सेनपती को पहचाना श्रावस्ती दुर्ग का द्वार खोला सेनपती ने पूछा दुर्ग में कितने सैनिक होंगे सेनपती की जए हो दोसो बिना आवास किये उन्हें दुर्ग के दक्षुनी ओर ले शलो सेनपती ने मधलिका को पीछे आने का संकेत किया और राजमंदिर की ओर बढ़े महराज के पास जाकर बोले शमा हो देओ इसी स्त्री के कारण मुझे इस समय यहां आना पड़ा महराज ने कहा सिंग मित्र की कन्या तुम्हें दक्षुनी नाले के समीप भूमि दे दी गए थी देव किसे गुप्त शत्रु ने आज राद दुर्ग पर अधिकार करने का प्रबंध किया है इस इस्त्री ने ये संदेश दिया है महराज ने पूछा मधुलिका क्या ये सत्य है हाँ महराज तुमने ये सूचना देकर पुरस्कार का काम किया है महराज ने कहा तीसरा अध्याए राचकुमार अरुण अपने साथियों के साथ पकड़ा गया बंधी अरुण को देखते ही, जनता रोश से चिल्लाई प्रारदंड, प्रारदंड राचा ने सहमती दी, मधलिका बुलाई गई तुम्हे जो पुरुसकार लेना हो मांग लो वह चुप रही, राचा ने कहा मधलिका ने बंधी अरुण की ओर देखा और कहा मुझे कुछ न चाहिए अरुण हस पड़ा, राचा ने कहा नहीं, मैं तुम्हे पुरुसकार आवश्य दूँगा, मांग लो तुम मुझे भी प्राण दंड मिले कहती हुई वपंदी अरुण के पास जा खड़ी हुई शुरी जैशंकर प्रसाद